कल हमने पढ़ा था बच्चों एक्सरसाइज 1.1, ये सभी बोर्ड के बच्चों के लिए है, याद रखना। अभी क्वेश्चन मिला लेना, नहीं विश्वास होगा तो। ये एनसीईआरटी है। तो कल हम लोगों ने दो क्वेश्चन कर लिया था, आज उसके आगे करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा, आप लोग चलो पढ़ो तो। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है बच्चों, फटाफट पढ़ो तो। आ, कल ये कंसेप्ट हो गया था, दो क्वेश्चन हो गया था। हाँ, तीसरा कह रहा है कि तीन बटा चार व चार, तीन बटा पाँच व चार बटा पाँच के बीच में पाँच परिमेय संख्या निकालना है। पहला चैप्टर है मिस्टर मनीषा जी, पहला चैप्टर है। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा कि तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच छः परिमेय संख्या निकालना है। क्या करना है? छः परिमेय संख्या निकालना है। तो बच्चों क्लास को शेयर कर दो बाबू, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार। हाँ, आप लोग क्लास को शेयर करके आओ फटाफट, बच्चे जुड़ने चाहिए ना, ऐसे थोड़ी मज़ा आती है। हम्म, बताओ, कुछ ये भी गड़बड़वा रहा है मुझे लग रहा है, स्मूथली नहीं चल रहा है क्या? नहीं चलेगा तो बता देना कि नहीं चल रहा है अच्छे से। हाँ ठीक है, टेंशन मत लेना बिल्कुल आप। आ, थोड़ा सा मैं इसका एफपीएस कम कर सकता हूँ क्या? आप लोग कर लोगे क्या इस तरह का क्वेश्चन, बताओ पहले मुझे। हम्म, कर लोगे क्या? उससे तो प्रॉब्लम ही नहीं है, ये कुछ कम नहीं होगा यहाँ। ठीक है, कर लोगे ना सभी? आप देखो समझो, पांच परिमेय संख्या, छह परिमेय संख्या निकालना है। अच्छा पांच निकालना है, ठीक है बच्चों, पांच निकालना हो या छह निकालना हो, बात वही हुई। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम बच्चों, सबसे पहले हम जो करेंगे वो करेंगे ही। अभी देखो आप लोगों के वादे के मुताबिक हंड्रेड बच्चे नहीं हुए, सौ बच्चे नहीं हुए, मज़ा नहीं आ रहा है। ठीक है भाई, शेयर करो फटाफट, हंड्रेड बच्चे हो जाए, नहीं तो हम कैसे पढ़ाएंगे फिर, ऐसे पढ़ाएंगे नहीं हम, जान लो। तब तक मैं एक क्वेश्चन करवाऊंगा, तब तक आप शेयर करके आओ, सभी सभी फटाफट शेयर करके आओ, तब तक मैं एक क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ठीक है, ऋतिक चौधरी, ब्रजेश यादव, प्रांजल, आपके जितने व्हाट्सएप में ग्रुप हैं सब में भेज दो, अपनी व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा दो कि क्लास नाइन्थ का मैथ पढ़िए, लाइव देखिए, फ्री देखिए। हाँ यही तो करना ना आपको, कर दो फटाफट, चलो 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 फटाफट सभी करके आओ। देखो शेयर करके आओ पहले, हंड्रेड करो तभी पढ़ाएंगे, नहीं नहीं पढ़ाएंगे। हंड्रेड से कम बच्चे आएंगे तो हम नहीं पढ़ाएंगे। और बच्चे हो भी गए हैं लगभग, थोड़ा सा बचे हैं, कुछ बच्चे हैं जो नहीं लाइक कर रहे हैं अभी, नहीं शेयर किए, वो भी कर दें, बस हो जाएंगे। चलो।
कुशाल सिंह, शिवधनी गुप्ता, अंजलि कुमारी, नीतेश, रितेश यादव, दिवाकर। हाँ दिवाकर, हम सबको जानते हैं, लेकिन तुम पढ़ाई कर लो बस, यहाँ पे बात नहीं करेंगे। हाँ बात संडे को करेंगे, रात नौ बजे आना। चलो सभी बच्चे शेयर करके आओ फटाफट, क्वेश्चन करवाते हैं, हंड्रेड बच्चे पूरा कर दो बस। चलो Kulwinder Kaur ji good evening, Poonam Kumari good evening, Rohit, Pranjal, सभी बच्चे फटाफट शेयर करके आओ। पच्चीस बच्चे अभी बचे हैं, हंड्रेड के पार करोगे तभी क्लास चलेगी भाई। सौ बच्चे तो आने चाहिए कम से कम ना। संगीता हम्म कमेंट आ रहा है। चलो ठीक है, ट्राई करते रहो, अच्छी बात है, ट्राई करते रहो, सभी ट्राई करते रहो, वेरी गुड। रिशु शुक्ला, ब्रजेश यादव, सभी शेयर करके आओ तुरंत फटाफट, हंड्रेड पार करो भाई। हंड्रेड बच्चे जैसे हो जाए तुरंत हम क्वेश्चन करवाएं। कल दो करवा दिए थे, कंसेप्ट पढ़ा दिए थे, आज आपका तीसरा क्वेश्चन होगा, एक्सरसाइज 1.2 पूरा हो जाएगा और 1.1 भी ये पूरा हो जाएगा, इसमें सिर्फ दो ही क्वेश्चन है। कुछ बच्चे शेयर करने गए हैं अभी, ठीक है, जो बच्चे शेयर करने गए ये मत सोचना कि वो भाग गए हैं। खुशहाल सिंह मेहरा, तुम्हें ब्लॉक कर दें क्या बच्चा? हाँ ज़्यादा दांत निकल रहा तुम्हारा भाई, ज़्यादा दांत ना निकालो, केवल मतलब का काम करो बस। तुमको लिखना तो आता नहीं है। हाँ स्टार्ट करो को लिख रहे हो, स्टेट करो। हाँ स्टेट मतलब क्या होता है जानते हो? सीख लो, लिखना पढ़ना सीख लो। मनोज यादव जी ठीक है। मनीषा देवी इलाहाबाद यूपी में, प्रयागराज में। कुहू रानी भूले नहीं हैं, पहचान रहे हैं, सबको पहचान रहे हैं हम। तो भाई अभी हुए नहीं हंड्रेड। हाँ फटाफट हंड्रेड करो ना यार, शुरू किया जाए, आगे बढ़ा जाए जल्दी से, आप लोग टाइम ना वेस्ट करो। हाँ चलो तब तक एक क्वेश्चन बताते हैं, आप लोग जल्दी से जो नहीं शेयर किए फटाफट शेयर कर दो, सेशन को लाइक कर दो, बस इतना ही तो करना है। हमारे प्यारे बच्चे हमारी बात सब मानते हैं। हाँ तभी तो देखो तीन लाख बच्चे जुड़े हैं, बहुत ही मानते हैं हमारी बात। चलो आप लोग करो फटाफट, देखो समझो। तो नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का PVR Study में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। आ, कुछ बच्चों के हम नाम बोलेंगे इसमें जिनके कमेंट आ रहे हैं, जैसे कि किरण सिंह, आशु, अब्दुल, ब्रजेश यादव, राज विशाल और गोपीनाथ, नरेश, और रंजना कुमारी, नितेश, प्रिया सिंह और लवलेश कलाल, संगीता, प्रांजल, कुहू, रघु अनुराग और मुकेश। तो आपकी क्लास हम शुरू कर रहे हैं। आप सभी क्लास को लाइक और शेयर ज़रूर करना और नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो प्रिय स्टूडेंट्स, कल हम 1.1 एक्सरसाइज का दो क्वेश्चन कर लिए थे और तीसरा क्वेश्चन आज हमें करना है, ठीक है। अब समझो, तीसरा क्वेश्चन है कि three upon five and four upon five के बीच में पांच परिमेय संख्या निकालना है। तो बच्चों सबसे पहले हमें परिमेय संख्याएं जो भी दी गई हैं, मतलब जिनके बीच में निकालना है, उनको लिखना होता है। जैसे मैंने इसको लिख लिया, उसके नीचे दूसरा वाला लिखते हैं जो भी भिन्न दी गई हैं। तो बच्चों सबसे पहले हम ये देखते हैं क्या इनके हर बराबर हैं या नहीं हैं। आप लोग कमेंट करके बताओ क्या इनके हर बराबर हैं। देखो हम हर बार कमेंट नहीं पढ़ेंगे, नाम नहीं बोलेंगे, याद रखना। कुछ बच्चे कहेंगे तो लाइव है ही नहीं। अरे गधों, लाइव है तो क्या मैं तुम्हारा नाम ही पुकारूं, पढ़ाऊं नहीं? हाँ चलो, तो क्लास पे ध्यान दो, बेहतर रहेगा। दोनों फ्रैक्शन के देखो अगर आप तो हर बराबर हैं, इक्वल है ना बाबू। तो अगर इनके हर बराबर हैं तो हमें क्या करना है भाई, तीन और चार के बीच में हमें तो मालूम है कि सीधी सीधी कोई संख्या होगी नहीं। हाँ, तो हमें जितनी भी परिमेय संख्या निकालनी है, देखो हमें पाँच निकालनी है ना। आप जरा एक मिनट के लिए सोचो, अगर इसमें हम दो से गुणा कर दें तो ये छः बन जाएगा और इसमें दो से गुणा कर दें तो आठ बन जाएगा। अब बताओ क्या छः और आठ के बीच में पाँच संख्या हो जाएगी? नहीं होगी। अगर इसे चार से गुणा कर दें तो ये बारह हो जाएगा और ये सोलह हो जाएगा, तब भी पाँच संख्या नहीं होगी। अगर पाँच से करें तो पंद्रह और बीस हो जाएगा, हमें पाँच संख्या निकालना नहीं होगा। तो प्रायः हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ट्राई करते हैं, ठीक है। ट्राई करते हैं मतलब जैसे पहले दो से गुणा करके ट्राई कर लो, तीन से, चार से, पाँच से। नहीं तो लास्ट में अगर बहुत जल्दी है तो सबसे आसान तरीका ये होता है कि जितनी परिमेय संख्या निकालनी है बच्चों उससे एक अधिक से गुणा करते हैं ऊपर नीचे। पाँच निकालना है तो छः से करोगे, आठ निकालना है तो नौ से करोगे, चार निकालना है तो पाँच से करोगे, एक बढ़ा के। तो ऊपर नीचे इसमें क्या करेंगे बच्चों, छः से गुणा करेंगे दोनों में। आप क्या करोगे, छः से मल्टीपल करोगे तो ये हो जाएगा अट्ठारह बटा तीस और ये हो जाएगा चार छंग चौबीस बटा तीस। अब हमें क्या करना है, अठारह बटा तीस और चौबीस बटा तीस के बीच में पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है। तो बच्चों मुझे ये बताओ कि अठारह और चौबीस के बीच में क्या पांच संख्या हो जाएगी या नहीं? सभी बच्चे बोलो हाँ या नहीं, हो जाएगी कि नहीं भाई? हाँ सही चल रहा है सब कुछ, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? नरेश जी हो जाएगा ना बाबू, पांच संख्या हो जाएगी ना? आगे लिखो, चलो फिर लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। No problem, no problem, no problem. देखो समझो, आगे समझो। अब हम लिखेंगे आगे, आ, नीचे इसके दिख रहा है, आ, यहाँ लिख लो आप, यहाँ लिखेंगे आप लोग, नीचे लिख लेना। अतः अठारह बटा तीस व चौबीस बटा तीस के बीच के बीच पांच परिमेय संख्याएं, पांच परिमेय संख्याएं निम्न हैं। ऐसे लिख लो, लिखने का अपना अपना तरीका है, या फिर पांच परिमेय संख्याएं लिख के ऐसे डैश कर दो, कुछ भी ना लगाओ, आ, उसके नीचे आ जाओ फटाफट। हाँ समझ रहे हो ना? देखो तो अब देखो समझो, हमें किसके किसके बीच निकालना है, अठारह बटा तीस और चौबीस बटा तीस। तो बच्चों पहले हम ये दोनों नंबर लिख लेंगे, चौबीस बटा तीस इधर साइड में। भैया देखो आप सभी जानते हो कि अठारह के बाद क्या होता है बच्चों, उन्नीस होता है। तो बच्चा ये हो जाएगा उन्नीस बटा तीस, ये हो जाएगा बाबू बीस बटा तीस, और ये हो जाएगा इक्कीस बटा तीस, ये हो जाएगा बाईस बटा तीस, और ये हो जाएगा तेईस बटा तीस। बोलो इस तरह से आपकी पांच परिमेय संख्याएं हो गई ना। उमा शंकर सिंह आ रहा समझ में, रोहित शर्मा, शिवरती साहनी, पुष्पा तिवारी, सबको समझ में आ रहा ना? देखो बच्चों कभी कभी इस तरह के सवाल के उत्तर नहीं मिलते आपकी किताब से, पता है ऐसा क्यों नहीं मिलते हैं? देखो किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। कितनी होती हैं? अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। अगर हम आपसे पूछें मोटा मोटा कि जैसे मान लो कि पाँच और बारह के बीच में हम आपसे दो संख्या पूछें, तो भैया पाँच और बारह के बीच में तो दो से अधिक संख्याएं हैं। मान लो कोई बता दिया कि गुरुजी पाँच और बारह के बीच में आठ और नौ होगा, तो उसका भी सही है। अगर कोई बता दिया कि आठ और ग्यारह होगा तो उसका भी सही है। अगर कोई बता दिया छः और सात होगा तो उसका भी सही है। इसका मतलब सबका सही है ना। तो अब आप तुम किताब से इसी तरह मिलाओगे तो इनके बीच में संख्याएं तो अनंत होती हैं भाई, परिमेय संख्याएं तो इनके बीच में अनंत होती हैं। मान लो हमने ये लिखा है पाँच, कोई और कुछ और लिख रहा है, हाँ, या फिर एक काम और कर सकते हो, इनको अभी सरल कर सकते हो, इनको अभी आप काटोगे दो बटा तीन आ जाएगा, हाँ, सिंप्लीफाई करोगे थोड़ा और चेंज हो जाएंगे। तो इस तरह से आपका उत्तर इसी वजह से किताब से नहीं मिलता है, समझ रहे हो ना। लेकिन आपको क्या करना है, केवल और केवल तरीका लगाना बच्चों बस, ठीक है। जहां आप तरीका लगाए तहां आपका हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप लिख लो, मैं इसको मिटाऊंगा, उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। भाई कितना क्वेश्चन था इसमें, तीन था, चौथा भी बताना है ना एक, ठीक। चलो चौथे में आ जाओ, चौथे में आ जाओ बच्चों। किताब लिए हो कि नहीं सभी, पहले ये बताओ। चौथा प्रश्न पढ़ो सभी बच्चे, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स का एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फोर रीड करें जल्दी से। चलो रीडिंग लगाओ क्वेश्चन फटाफट, चलो।
देखो चौथा क्वेश्चन क्या कहता है, मैं पढ़ के खुद से आपको सुनाता हूँ, ध्यान दो। क्लास को पूरा देखो बच्चा, अगर गणित सीखना है। अगर कोई समस्या है तो बता दो, नहीं चल रहा है तो बता दो, कोई अन्य बीमारी हो रही है तो बता दो, हम उसे दूर करेंगे। लेकिन अगर 10-5 मिनट देखोगे तो कक्षा नौ में पहुंचे हो, समझ में ना आएगा। ये कक्षा नौ की गणित है, समझ में नहीं आती इतनी आसानी से। चलो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ। देसी म्यूजिक अड्डा, भाई नाम अपना अच्छा रख लो बाबू, बोलने में मुझे ना शर्म लगेगी। हाँ देखो क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है स्टूडेंट्स, फोर नंबर, ध्यान दो आप लोग। कह रहा है कि नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर दीजिए। नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर दीजिए। पहला पूछ रहा है, क्या प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है? सभी बच्चे बोलो जल्दी से, कल मैं इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में पढ़ाया था, जल्दी बताओ नहीं पटक पटक के मारेंगे। चलो बताओ, पहला बताओ, क्या सभी प्राकृतिक संख्या, क्या सभी जो नेचुरल नंबर होती हैं वो होल नंबर हो सकती हैं? बोलो हाँ या नहीं, जल्दी जवाब दो सभी, हाँ या नहीं में जवाब दो, सभी जवाब दो हाँ या नहीं में। क्या सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या हो सकती? हाँ बताओ बताओ, चलो बताओ। अंजलि कुमारी, प्रांजल वर्मा, मनोज, शिवा पांडे। देखो बच्चों, सभी जो प्राकृतिक संख्याएं हैं वो पूर्ण संख्याएं हो सकती हैं ना? हाँ बिल्कुल हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं भैया। हो जैसे अगर मैं कहूँ कि ये बोतल है, इसमें पानी है, हम्म ये बोतल है, इसमें पानी है, तो मैं अगर तुमसे पूछूं कि क्या संपूर्ण पानी बोतल के अंदर है या कुछ पानी बहरे भी लटका इधर उधर? हाँ देखो है ना, तो पानी जितना भी इस बोतल में है सब इसके अंदर में ही है ना, बाहर तो नहीं लटक रहा है ना? हाँ नहीं तो यहाँ को लटका हो पकड़ पकड़ के। तो इसी तरह से जो प्राकृतिक संख्या होती बच्चों, वो सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या हो सकती है। ऐसा क्यों? देखो समझो दूसरा एग्जाम्पल, मैं अभी इसको रियल में बता रहा हूं। अगर मैं तुमसे पूछूं कि क्या पूरा बोतल पानी के अंदर है, बताओ है? क्या ये पूरा बोतल पानी के अंदर है? कहोगे कहाँ पानी के अंदर है, तो हाथ में पकड़े हो, पानी तो इसके अंदर है ना। हाँ तो ये संपूर्ण बोतल पानी के अंदर नहीं है, लेकिन संपूर्ण पानी बोतल के अंदर है। तो उसी तरह से बच्चों जो आपका प्राकृतिक संख्या होती है ना, वो सारी प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या होती है, लेकिन सारी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होती है। देखो कैसे समझो, यहाँ पे यहाँ पे समझो, जो नेचुरल नंबर है आपका, मतलब प्राकृतिक संख्या जिसे बोलते हैं बच्चों, वो वन से शुरू होती है, वन से शुरू होकर के अनंत तक जाती है। हाँ, जबकि जो होल नंबर है ये इसका दादा परदादा है, मतलब इससे चार कदम और आगे हैं, ये जीरो से ही शुरू हो जाते हैं। हाँ, जैसे कहते हैं ना, तुम मेरा रास्ता यहाँ से रोकोगे ना तो हम तुम्हारा घर ही बंद कर देंगे, ये जीरो से ही शुरू हो जाते हैं। तो अब बताओ ज़्यादा किस में है, ज़्यादा किसमें भाई, किसमें कौन ज़्यादा है? ये जीरो से ही शुरू हो जाती है, एक से ही शुरू हो जाती है, तो यानी ये प्राकृतिक संख्या एक से शुरू होती है ना। तो बच्चों प्राकृतिक संख्या की सारी संख्याएं तो इसमें मिल रही हैं पूर्ण वाली में, तो हम कह सकते हैं कि सभी नेचुरल नंबर होल नंबर हो सकती हैं। ठीक है, एक एक चीज समझते चलोगे तभी मजा आएगी, नहीं समझोगे तो कुछ मजा नहीं आएगी, ऐसे ताकते रहोगे चट्टा कट्टा जैसे, समझ में कुछ नहीं आएगा। हाँ समझ गए ना बच्चा? पढ़ाई कर लो, एक ही कमेंट बार बार ना करो, नहीं तो ब्लॉक कर देंगे। हमारे कितने नंबर आए थे पूछ रहे हैं, मुझे तो कुछ नहीं पता यार, आए भी थे कि नहीं आए थे। पहले पढ़ाई कर लो फिर बातचीत करेंगे। संडे को जुड़ना, सब कुछ तुमको बताएंगे, कितने नंबर आए थे, कितनी गर्लफ्रेंड थी, कहाँ पढ़ते थे, कितना लात खाते थे, कितना मार खाते थे, हाँ कितना तेज थे, टेस्ट में कितना नंबर पाते थे, सब बताएंगे। संडे को रात नौ बजे लाइव आना, हाँ बातचीत करेंगे। चलो अभी पढ़ लो, अभी नहीं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, सेकंड वाला पढ़ो, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। बोलो, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। अभी बच्चे बोलो यस या नो। क्या प्रत्येक इंटीजर नंबर जो होता है वो एक होल नंबर हो सकता है? बताओ। दूसरा नंबर बच्चा इसमें का देखो बचाओ, चलो देखो, प्रत्येक पूर्णांक कह रहा कि प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या हो सकती। अब क्वेश्चन मैं फालतू का है लिखूं, तुम समझ तो रहे ही हो। क्वेश्चन कह रहा बच्चों कि क्या प्रत्येक पूर्णांक मीन्स एवरी इंटीजर जो होता है वो होल नंबर हो सकता है? यस या नो? यस या नो? तेज सिंह, हरेंद्र यादव, ब्रजेश, नजराना, नजराना नहीं देने को बोल रहा हूँ, नजराना नाम है किसी का इसमें। मोहम्मद मोनुद्दीन, पुष्पा लाटा, नाम बहुत कठिन कठिन है भाई, मुझे कम पढ़ना आता है इंग्लिश में, मैथ में नाम होता तो मैं जान जाता। चलो देखो, नहीं, प्रत्येक इंटीजर पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है।
कभी नहीं हो सकती है दद्दू। कैसे मालूम है? ये नेचुरल नंबर तो इनके काका जो थे नेचुरल नंबर के होल नंबर मैंने बताया था, ये इनके परदादा हैं, जानते हो ना? ये गड़े मुर्दे उखाड़ते हैं। देखो समझो यहाँ पे दोनों का मतलब समझ लो तुम। अब पूर्णांक मतलब इंटीजर होता है, मैं इसको अब इंग्लिश में लिख रहा हूँ, इंटीजर मतलब पूर्णांक। तो प्यारे बच्चों जो पूर्णांक होता है वो माइनस अनंत से शुरू होता है, यानी तुम इसे ऐसे कह सकते हो माइनस दस हजार, माइनस नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, माइनस नौ हजार नौ सौ अट्ठानबे ऐसे। और ये जाता कहाँ तक है? ये प्लस अनंत तक जाता है। मतलब हमें ये नहीं पता है कि पूर्णांक की शुरुआत कहाँ से होती है, ये मालूम ही नहीं है। लेकिन ये दद्दू हैं जो पूर्ण संख्या जो हर जगह टांग अड़ाए रहते हैं, इनकी शुरुआत तो शून्य से होती है बच्चा। कहाँ से होती है? शून्य से होती है। यानी कि पूर्ण संख्याएं माइनस में नहीं होती हैं। समझ में आया ना? पूर्ण संख्याएं माइनस नहीं होती हैं। तो हम कैसे कह सकते हैं कि प्रत्येक इंटीजर जो है वो पूर्ण संख्या होगी? भाई इंटीजर में तो माइनस वाली संख्याएं भी आती है ना, लेकिन पूर्ण संख्या में माइनस की संख्याएं नहीं आती हैं, इसलिए इसे लिखेंगे नो, क्योंकि प्रत्येक क्योंकि प्रत्येक पूर्ण संख्या पूर्णांक हो सकती है। प्रत्येक पूर्ण संख्या पूर्णांक हो सकती है, लेकिन प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या कभी नहीं होगा। चलो भाई, क्लास को तुम लोग लाइक नहीं कर रहे हो, क्या चाहते हो मैं खोपड़ी पटक डालूं यहीं पे? हाँ, सभी बच्चे एक एक बच्चा लाइक करेगा तभी आगे पढ़ाऊंगा आप। चलो फटाफट लाइक करो, तुरंत करो, चलो जल्दी से इस क्लास को सभी बच्चे लाइक करें फिर आगे बढ़ें। चलो अभी मैं देख रहा हूँ, हाँ देख रहा हूँ, चोरी नहीं करना, गुरु से कपट मित्र से चोरी, सुने हो कि नहीं? बड़ा नुकसानदायक होता है। तब तक मैं इसको थोड़ा पोछ पाछ देता हूँ, तब तक तुम लोग लाइक करके बताओ। चलो भाई अभी सब नहीं कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, झूठ नहीं बोलना बच्चा, मैं सब देख रहा हूँ कितने लोग नहीं लाइक कर रहे हैं। आदित्य यदुवंशी, देखो यहाँ पे मैं अंगूठा भेजने को नहीं बोल रहा हूँ गधों, हम्म मैं क्लास जाके वहां लाइक करने को बोल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि मुझे अंगूठा दिखा दो, ठुइया वाला क्या बोलते हैं उसे, लुट ले लो। हाँ मैं ये नहीं मांग रहा हूँ। अभी केवल आठ लोग किए बस, मेरे कहने के बाद आठ लोग, बाकी नहीं करे। बाकी लोगों के लिए अभी डंडा लाना पड़ेगा मुझे। पता है हम स्कूल में पढ़ाते थे ना, तो कक्षा नौ दस वालों बच्चों को बहुत मारते थे, लेकिन हरदम नहीं मारते थे। जब टेस्ट होता था वो लोग नहीं पढ़ते थे तब मारते थे। उसके बाद फिर मैंने बंद कर दिया, हमने कहा ये पढ़ेंगे नहीं, जाने दो। फिर योगी जी आ गए, योगी जी कहे पढ़ा वढ़ाओ नहीं, मैं वैसे पास कर दूंगा, पेपर ही नहीं होगा। <laughs> चलो देखो यहाँ पे समझो, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है, बताओ। प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है, प्रत्येक परिमेय संख्या कह रहा है एक पूर्ण संख्या है, बोलो हाँ या नहीं, हाँ या नहीं बोलो। ऋतिक कुमार, हरेंद्र, दिवाकर, देखो भाई सभी बच्चे लाइक नहीं कर रहे हो, हाँ लाइक करना, तुम सब कुछ जानते हो, बहुत बड़े कीड़े हो तुम, गेम खेलते हो, ए, पता नहीं क्या क्या करते हो मोबाइल में, ऐसा नहीं कि तुम नहीं जानते हो लाइक करना, सब जानते हो, नहीं कर रहे हो मुझे मालूम है, जो जो नहीं किया कल की क्लास में उसे ब्लॉक कर देंगे, देखना कल की क्लास में ब्लॉक कर देंगे, उसका कमेंट ही नहीं आएगा कल से। फिर ना कहना कि सर मुझे काहे ब्लॉक कर दिए, प्लीज अनब्लॉक कर दो ना, हाँ फिर फिर कहोगे ना तो फिर हम कहेंगे बेटा निकल लो तुम, तुम मेरी नहीं सुनते हो तो मैं तुम्हारी काहे सुनूं। देखो यहाँ पे समझो, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या है। देखो परिमेय संख्या और पूर्ण संख्या की हमें पहली नंबर तो जानकारी होनी चाहिए, हाँ जानकारी होना चाहिए। जो प्रत्येक रेशनल नंबर है बच्चा वो पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है, इसका उत्तर होगा नहीं, नहीं, क्योंकि ये सब अलग अलग बिरादरी के हैं, अलग अलग समुदाय के हैं। मतलब समझो, जो पूर्ण संख्या होती है प्यारे बच्चों, होल नंबर, ये सिर्फ जीरो से शुरू होकर के वन टू थ्री चवन्नी गिरी केवल प्लस में होता है, मतलब ओनली पॉजिटिव होता बस, बाकी कुछ नहीं होता है। लेकिन जो आपका दूसरा है रेशनल नंबर, जिसे परिमेय संख्या बोलते हैं, ये सही गलत शुद्ध अशुद्ध सब परिमेय संख्या होती। माइनस में कोनो दिया गया ये भी क्या है, रेशनल नंबर है, लेकिन ये पूर्ण संख्या थोड़ी है ना दद्दू, ये पूर्ण संख्या नहीं है। अब तुम दशमलव में लिख दो जीरो दशमलव पाँच, ये भी क्या है, ये रेशनल नंबर है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है, ये अपूर्णांक है, पूर्णांक नहीं है। समझ गए ना। प्रिया पाल जी गुड इवनिंग, बहुत जल्दी आ रही हो तुम, क्लास की छुट्टी करवाने आई हो मुझे लग रहा है। हम्म भाई देखो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लाओ, अपने साथियों को, सभी साथियों को लेकर के आओ फटाफट। सभी बच्चे क्लास को लाइक और शेयर करें, ठीक है, समझ रहे हो ना। अपने सभी साथियों को तुम लेके आओ क्लास में, ऐसे मज़ा नहीं आती कि दो लोग चार लोग आके पढ़ोगे। हाँ इसे हम पढ़ाएंगे भी नहीं, ये भी जान लो तुम। चलो इंग्लिश में बोलो, इंग्लिश में लिख लो बेटा, no every rational number will not a whole number. मेरी इंग्लिश सही है? मतलब तुम समझ गए मैं जो कहना चाहता हूँ, बस मुझे इंग्लिश में नहीं बोलना है क्योंकि ये हिंदी की क्लास है। आगे चलें बढ़े इसको लेकर के। तो बच्चों बोलो श्री भगवान की जय। आपका पहला 1.1 हो गया खत्म।
वन पॉइंट वन खत्म। अरे एंड नहीं हुई ना लायक, अभी वन पॉइंट टू चलेगा। अब डालो एक्सरसाइज वन पॉइंट टू कि रहने दे, कल पढ़ाएं। हाँ वन पॉइंट टू पढ़ाएं या कल पढ़ाएं, क्या कह रहे हो बोलो। यस देखिए बच्चों, अगर ईमानदारी से पढ़ोगे भाई, हमारी बात आप मानोगे तो हम आपकी बात मानेंगे। और हाँ, अभी साइंस का भी लाइव चलाने वाले हैं, बड़ा दमदार क्लास चलेगी साइंस की, एक से एक एक्सपेरिमेंट बताएंगे तुम्हें, अपने घर के गड्ढे में जाके करके आना, समझ रहे हो ना? हाँ जो गांव से हैं समझो। देखो साइंस पढ़ाएंगे ना, अरे गड्ढे मतलब खेत भी होगा आसपास, तो साइंस में बहुत कुछ होता है, वो सारा एक्सपेरिमेंट तुम घर पे कर सकते हो। साइंस जल्दी ही पढ़ाएंगे, टेंशन मत लो। चलो आज ही पढ़ा दें। एनसीईआरटी है बच्चा श्रीकांत, एनसीईआरटी, कुहू रानी। चलो ठीक है ठीक है ठीक है। अरे तुम लोग इतने प्यारे प्यारे हो, हम कैसे ना पढ़ाएं, ऐसा हो कैसे सकता है। चलो देखो पहला क्वेश्चन, और जो किताब नहीं लिए ना बच्चा, निकल लो तुम नानी के घर चले जाओ, किताब लेके तो आना। चलो किताब लेके आया करो, खाली हाथ यहाँ बतासा नहीं बटने वाला है, खाओगे अभी। हाँ खाली हाथ नहीं आया करो, किताब कॉपी लिए रहोगे तो कुछ समझ में आएगा। चलो 1.2 खोलो, 1.2 एक्सरसाइज 1.2 कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित है ये बच्चा। क्या है? एनसीईआरटी है ये। साइंस की क्लास हमारी कोशिश है 15 जुलाई से शुरू हो जाएगी। साइंस की दमदार क्लास होगी, क्लास के बारे में सूचना देंगे शाम को 7 बजे वाली क्लास में। चलो पढ़ो बच्चों। पहला क्वेश्चन कह रहा है, ये ब्लर वलर कर रहा है का कैमरा वहाँ कबे दिमाग उमाग सही नहीं चल रहा है का? सही दिख रहा है ना? चलो ब्लर कर रहा होगा तो बताना, दे देंगे दो चार ठीक। पहला क्वेश्चन कह रहा है, नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। इसमें भी सत्य असत्य करने को बोल रहा है, कारण बताओ। अगर सत्य है तो कारण बताओ क्यों सत्य है। ऐसे नहीं काम चलेगा कि तुम जय श्री राम करके बोल दिए सत्य असत्य सत्य असत्य, कारण लिखना पड़ेगा। कारण बताओ क्यों असत्य है तो क्यों। देखो समझो, हाँ साइंस पढ़ाएंगे, साइंस पढ़ाएंगे, सब्र रखो, धैर्य रखो। पहला कह रहा कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। बताओ, every irrational number is is real number. बताओ बच्चा, क्या प्रत्येक अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है? बताओ यस या नो। चलो सभी बच्चे जवाब दो, क्या प्रत्येक कौन सी है भाई? अपरिमेय, अपरिमेय संख्या ये वास्तविक संख्या होती है। लाइट कम है का? हाँ, वास्तविक संख्या होती है। देखो बहुत से बच्चे कोशिश करेंगे। बच्चों देखो जो मैंने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट पढ़ाया था बाबू, अगर उसको पढ़े होगे ना तो आपको सब समझ में आएगा, बेहतरीन मजा भी आएगी, लेकिन आपने उसे पढ़ा नहीं, मुश्किल की बात यह है। हम्म, अभिषेक सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद इतना मीठा कमेंट करने के लिए। पानी पी लेते हैं, आपका कमेंट बहुत ही बहुत ही मीठा था मतलब। चलो देखो इधर समझो, यस, इसका आंसर है यस। यस, प्रत्येक अपरिमेय संख्या जो है वो वास्तविक संख्या होती है, वो रियल नंबर होती है। क्योंकि ये चीज रट लो बच्चा, तुम याद कर लो, जो वास्तविक संख्या होती है जिसे इंग्लिश में बेटा रियल नंबर बोलते हैं, रियल नंबर ये होता है बराबर परिमेय धन अपरिमेय, अपरिमेय संख्या। ये चीज तो तुम पढ़ लो, हाँ, यानी जो रियल नंबर है वो रेशनल प्लस इरेशनल नंबर को जोड़ करके ही बनता है, यानी वास्तविक संख्या में दोनों होते हैं, समझ रहे हो ना। जैसे एक फैमिली बनती है मम्मी पापा को मिला के, समझ गए ना, वैसे होता है ये। हम्म, चलो आज ही पढ़ाएं, ठीक है, पढ़ा तो रहे हैं बच्चा। हाँ, जितने भी हमारे नए प्यारे प्यारे साथी आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, PVR Study इलाहाबाद को सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ PVR Study को इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना, क्योंकि इंस्टाग्राम पे भी आपके वीडियो जाते हैं, लाइव होगा। हम्म, इंस्टाग्राम पे भी नाम PVR Study ही है, वही नाम है, वही नाम है जो हर जगह है, एक ही नाम है भैया, PVR Study. ये तीन नाम से मिलके बना है, बताऊंगा कभी। चलो अगला पढ़ो, टाइम नहीं। अगला कह रहा है कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, जहां यम एक प्राकृतिक संख्या है। बताओ, जवाब दो। पाई एक अपरिमेय संख्या है बच्चा, क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है, अगर वो सिर्फ पाई दिया है तो, अगर उसका वैल्यू दिया है, इसकी कहानी बड़ी लंबी है, मैं तुम्हें सब नहीं बता पाऊंगा यहाँ पे भाई, आ, पहले क्लास पढ़ लो तब डिटेल में बताना पड़ेगा, छोटा ज्ञान खतरनाक होता है थोड़ा सा। अगला बताओ, यस या नो? अगला यस या नो? संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, हमें तो नहीं लगता कि होता है। हाँ, कह रहा कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु अंडर रूट यम के रूप का होता है, जहां यम बराबर प्राकृतिक संख्या।
बताओ ये सही है कि गलत है? जो बच्चे किताब लिए हैं कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित खोल लें, प्रश्नावली 1.2 यानी अभ्यास एक दशमलव दो, क्वेश्चन नंबर पहला का ये दूसरा पार्ट है। तो बच्चों इसका उत्तर होगा नहीं, इसका उत्तर होगा नहीं, क्योंकि जो संख्या रेखा होती है भैया बाबू उस पे तो सारे पूर्णांक आते हैं, बीच में जीरो होता है, शून्य होता है, इधर शून्य वन टू, इधर शून्य की इधर माइनस वन, हाँ माइनस टू, माइनस थ्री, इस पे सब होता है ना। लेकिन कह रहा है कि अंडर रूट यम के रूप का होता है, यानी कि इनका कहने का ये तात्पर्य है बच्चा का कि सभी प्राकृतिक संख्या का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो संख्या रेखा पर लाके ठूस देंगे। ऐसा कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो माइनस वाली संख्याएं हैं उनका तो वर्गमूल निकाल के तुम माइनस में नहीं ला पाओगे ना, आएगा ही नहीं। हाँ, वर्गमूल किसी संख्या का माइनस होता है कभी? बताओ। किसी माइनस वाली संख्या का भी अगर हम वर्गमूल करेंगे तो वो हमेशा प्लस हो जाता है। इस पे तो माइनस वाली संख्याएं भी होती हैं। तो संख्या रेखा का जो प्रत्येक बिंदु है वो अंडर रूट एम के रूप का नहीं हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है। अगला कह रहा कि प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय होती है। माँ शारदे कोचिंग, बहुत अच्छे गुरुजी। चलिए समझिए, प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय होती है। बताइए, every real number is irrational number, बोलो हाँ या नहीं, हाँ या नहीं। वर्षा यादव क्लास तो चल रही है, चैनल सब्सक्राइब कर लो, शाम को सात बजे चलती है, हर दिन शाम को सात बजे चलती है, सिर्फ सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है। अब नहीं सब्सक्राइब करोगे तो फिर आप जानो आपका काम। तीसरा पार्ट देखो बच्चों, कह रहा कि प्रत्येक वास्तविक संख्या, प्रत्येक वास्तविक संख्या जो एवरी वास्तविक मीन्स रियल नंबर होता है, कह रहा है कि वो इरेशनल होगा। ये कौन सी गरा आ गई भाई, हाँ तुम्हें अभी आना था, चल निकल ले भाई। तो प्रत्येक वास्तविक संख्या जो है वो इरेशनल होगा। भाई ऐसा तो नहीं है बच्चा, ऐसा तो नहीं है भाई। मम्मी पापा से बच्चे तो पैदा हो जाते हैं, लेकिन बच्चों से मम्मी पापा थोड़ी पैदा होंगे, ऐसा नहीं होगा। समझ रहे हो कि नहीं? जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप समझ सकते हो। हम्म?
ऐसे जान लो कि दूध, एक एग्जांपल ले लो छोटा सा, दूध से हम दही भी बना सकते हैं, मट्ठा भी बना सकते हैं, खीर भी बनाते हैं, दूध से बहुत कुछ बनता है, पनीर भी बनता है। लेकिन इन सारे सामग्रियों को मिला करके हम दूध नहीं बना सकते हैं। कि बना लेंगे बताओ? अबे भाई तुम खुद बताओ, दूध से दही बना लोगे लेकिन दही से दूध बना पाओगे? नहीं ना। दूध से पनीर बना लोगे, पनीर से दूध बना पाओगे? नहीं ना। तो उसी तरह से जो वास्तविक संख्या है, ये कह रहा है कि जितनी भी वास्तविक संख्याएं हैं वो सभी अपरिमेय होती हैं। काहे को ऐसा काहे बोल रहे हो? हाँ, सभी वास्तविक संख्या अपरिमेय होती है, ये कहाँ का अन्याय है भाई? अगर मैंने पाँच लिखा तो ये भी क्या है, वास्तविक संख्या तो है ना, ये ये भी तो वास्तविक संख्या है ना, लेकिन ये अपरिमेय थोड़ी है, ये तो परिमेय है ना। इस तरह से बहुत सारी संख्याएं हैं जो वास्तविक तो हैं लेकिन अपरिमेय नहीं है, तो ये गलत है। प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है, क्योंकि वास्तविक संख्या में परिमेय भी आती है, उनका तो हिस्सा कट कर दिए है। जैसे मान लो किसी माँ बाप के दो बच्चे हैं भाई, उनकी संपत्ति है, उनकी जायदाद है, मान लो उनके पच्चीस बीघा खेत है, तो साढ़े बारह बारह बीघा दोनों का हुआ ना। ऐसा तो नहीं हो ज़्यादा अट्टा कट्टा सब ले लेगा, एक वक्त नहीं देगा, मार डालेगा जान से वो। आजकल जान रहे हो ना कितना माहौल चल रहा है गड़बड़, तो समझ गए ना। देखो आ, इसमें एक ही सवाल और बचा है बस, अब एक ही और बचा है यार, गजब करा है इसमें, हम तो सोच रहे थे खत्म हो गया। अगला देखो कह रहा है, बहुत ही आसान है दूसरा नंबर, दूसरा नंबर बहुत आसान है बच्चों। अच्छा एक बात पहले मुझे बताओ ईमानदारी से, झूठ नहीं बोलना, झूठ बोले कौआ काटे। हाँ, इसमें से कौन कौन किताब नहीं लिया है, सही सही बताओ। तो भाई ब्लर काहे कर रहा है? पचास जो किया है एफ पी एस उसी से लग रहा है, ये गड़बड़वा रहा है। बताओ कौन कौन इसमें किताब नहीं लिया है? हम्म, ईमानदारी से बताना, झूठ नहीं बोलना। झूठ बोले ना तो देखो ये कपड़ा काला काला भिगोए हैं, मुँह मारेंगे फटाक। पुरानी किताब नहीं ली हो सौरभ, बबुआन उज्जवल, रसगुल्ला हो तुम, अभी तुमको रसगुल्ला मलाई सब मिलेगा। बताओ किताब नहीं लाए हो ना भाई? देखो किताब लेके बैठोगे तब समझ में आएगा, बिना किताब के आओगे तो यहाँ पे रामायण नहीं हो रही कि हम दिखाएंगे तुमको और तुम देखोगे आराम से। किताब लेके आओ, एनसीईआरटी किताब लिए रहो, नहीं तुम्हारे पास जो भी है वही लिए रहो। संख्या पद्धति खोल लो, पहला चैप्टर, वही सब मिलेगा, सब वही है। कोई भी किताब ले लो, कोई भी प्रकाशन। हम भी जब कक्षा नौ दस में थे तो हम भी दिमाग लगाते थे, अरे गुरुजी तो मनोहर पढ़ा होता है, हम तो एनसीईआरटी लेके बैठा है, हाँ वो तो दूसरा है, वो तो दूसरा है। लेकिन बाद में समझ में आता है कि सब में वही रहता है, केवल क्वेश्चन आगे पीछे रहता है, इधर उधर रहता है। किसी में वन पॉइंट वन दिया है, किसी में वन ए दिया है, किसी में one A one B one C दिया है, किसी में one point one, one point two, one point three ऐसे दिया है, रहता सब वही है। ठीक है।
चलो ठीक है, जो नहीं लिए वो ले लें। अगला दूसरा क्वेश्चन बच्चों देखो क्या कह रहा है भैया, दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है बाबू समझो। कह रहा है कि क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो परिमेय संख्या है। हाँ, इनका कहने का ये मतलब है कि जितने भी धनात्मक पूर्णांक हैं उनके वर्गमूल अपरिमेय होते हैं। अबे गधा कहाँ से आया तू ऐसा बोलने के लिए, ये गलत है। नहीं, अपरिमेय होते हैं नहीं, इसका उत्तर लिखो नो, नहीं। भाई धनात्मक पूर्णांक बहुत सारे हैं, उनका वर्गमूल निकालोगे तो सब अपरिमेय थोड़ी आ जाएंगे। ये लो एग्जाम्पल ले लो, पच्चीस ही दे दें तुमको। सोलह, सोलह क्या धनात्मक पूर्णांक है, इसका जो वर्गमूल है चार है, ये अपरिमेय थोड़ी है, ये परिमेय संख्या है। हाँ, ऐसा ऐसा चट्टा इसमें बसे हैं, ऐसा ऐसा क्वेश्चन लिख देते हैं। देखो ये सभी हैं, ये सभी ले लो, ये सभी धनात्मक पूर्णांक है, लेकिन इनके जो वर्गमूल है वो अपरिमेय नहीं है, इसलिए इनका उत्तर मैंने गलत सिद्ध कर दिया कि सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते। लल्लू गलत लिखे हो तुम। चलो सबको समझ में आया? हम्म भाई तुम लोग देर में काहे आ रहे हो? क्लास का टाइम तो शाम को सात बजे है, तो फिर इतना देर में क्यों आ रहे हो? हाँ कहाँ गए थे बताओ, कहाँ गए थे? कल से पिटाई होगी पटक पटक के, जान लो, टाइम से आया करो। दीपक शर्मा बच्चा पढ़ाई कर लो बस, और कुछ नहीं मिलेगा। एक थी है, इसका का नाम है सौरभ, कह रहा बोलो कुहू कहाँ चली गई। दिवाकर सिंह भाई सब उसी के पीछे काहे पड़े हो भाई? हाँ ब्लॉक करने का, कोई किसी का नाम लेके कमेंट नहीं करेगा, कोई किसी को परेशान नहीं करेगा, नहीं तो हम ब्लॉक कर देंगे, बस तुम इतना ही जान लो। तो आज आपका दो एक्सरसाइज खत्म हो गया, एक्सरसाइज 1.1, 1.2। 1.1 तो मैं कल ही खत्म कर दिया था, थोड़ा सा बचा था, तो जो बचा था वो भी आज खत्म हो गया। इसमें एक क्वेश्चन और है जिसको तुम लोग लगाओगे 1.2 में, नहीं लगा पाओगे तो हम बताएंगे कभी बाद में। हाँ ऋषु शुक्ला बोल रहे हैं कैसे मारेंगे इनको, कैसे मारेंगे? मोबाइल फेंक के मारेंगे, लैपटॉप में तुम दिख रहे हो, उसी में लग जाएगा तुम्हारे थोबड़ा में, समझ रहे हो ना?
तो बच्चों अभी तक केवल वन चैप्टर हुआ है, वन पॉइंट वन और वन पॉइंट टू। ब्रजेश जी वन ईयर में सिलेबस नहीं पूरा होगा अगर हर दिन सौ बच्चे के ऊपर शुरू शुरू में आ जाएंगे क्लास में। पहले तो हम आधा घंटा उजाई करते हैं, भाई सौ बच्चे पूरा करो, सौ बच्चे पूरा करो, तुम लोग शेयर ही नहीं करते हो। हाँ, जब सौ बच्चे आ जाते हैं बाद में तब पढ़ाई शुरू होती है। अगर स्टार्टिंग में ही आप लोग जुड़ जाओ सात बजे तो क्लास अच्छे से एक घंटा चल जाए तो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन तुम जुड़ते कहाँ हो शुरू में? हाँ, तो भाई सभी बच्चे क्या करोगे, फ्री क्लास के लिए टाइम याद रखो शाम को सात बजे से बच्चों, जैसे शाम को सात बजे वैसे तुम यूट्यूब पे सर्च करो PVR study class ninth live, ठीक है। चाहे तो तुम PVR study class ninth live search कर सकते हो, या फिर तुम शाम को सात बजे यूट्यूब पे PVR study लाइव सर्च करो। कितना बजे? शाम को सात बजे। कभी कभी क्लास दस पाँच मिनट लेट हो जाती है, तो भाई मान लो सात बजे सर्च किए नहीं मिला, सात बजे पाँच मिनट पे सर्च करो। वैसे क्लास तो शेड्यूल रहती है, टाइम लिखा रहता है कब चलेगा, कितना देर में चलेगा, तो फिर तुम एक बार फिर फिर ट्राई कर लो दस मिनट में, पाँच मिनट में। हमारी कोशिश होती है कि सात बजे या सात बजकर पाँच मिनट दस मिनट के पहले पहले शुरू हो जाती है। भाई बहुत कुछ करना पड़ता है, कभी कभी थोड़ा देर हो जाता है बाबू, ठीक है। डिनर बनाना है, चलो फिर चलते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you आप सभी को। हाँ एक चीज़ और समझ लो, सभी साथी PVR Study को इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करेंगे। हमें पता है कि आप लोग इंस्टाग्राम पे ज़रूर जाओगे, बिना उस पे गए काम नहीं चलेगा। तो PVR Study सर्च करके फॉलो कर लेना, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन हम इंस्टाग्राम पे देते रहें, समझ रहे ना। और चैनल यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब ही करना। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, दिल से thank you, आप इतने इस क्लास में जुड़ा और पढ़ा। तो मिलते हैं फिर। अनिल देवगन, बच्चा शादी के बारे में तो ना पूछो, शादी हो जाएगी तो पढ़ाएंगे कैसे? हाँ बहुत मारेगी, कहेगी मास्टर वाह हरदम पढ़ाता रहता है, काहे लाया मुझे, कुछ करे वरेगा कि पढ़ाएगा ही, अरे मतलब काम वाम करेगा। चलो बंद करें फिर, बंद करते हैं। बहुत बहुत।